तो जाहिन दोस्तों कैसे हैं आप लोग उमेदे दोस्तों आप सब बहुत अच्छे से होंगे और इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे एक बार फिर से ग्यान एवं पार्ठेकरम के महत्तुपूर्ण प्रश्ण जो कि आपके एक्जामस में हर बार पूछे जाते हैं क्योंकि हम कि समापरश्ण हमने एक से 30 प्रश्ण अलरडी देख चुके हैं इसक्रेप्शन में उसका लिंक होगा आप वहां से जरूर देखिएगा ठीक है तो चलिए सुरू करते हैं इस प्रश्ण को तो आपसे ग्यान एवं पार्टिकरम में एक प्रश्ण इससे भी पूछा जाता ह है कि राश्टिय एक आकी करण या राश्टिय समाकलन से आपका क्या तातपर है इंगलिस में बात करें तो नेस्टल इंटिग्रेशन का क्या मतलब होता है तो दोस्तों इस प्रश्ण का सबसे अच्छा उतर अगर कोई दे सकता है तो वह एक भारतिय दे सकता है क्योंकि भा होता है कि राष्टिय के अर्थ की सामाजिक धार्मिक भासी छेत्री और सांस्कृतिक भीनिता को बनाए रखते हुए समूचे लोगों में एक ही राष्टिय की भावना और एक राष्टिय की से एक राष्टिय धारमीक भासाई छित्वे और संस्क्रितिक तुर्पे कितने भी भी नताएं हो लेकिन जब बात एक रास्तिता की आती है तो वो सब मिलकर एक हो जाते हैं इसी को हम कहते हैं नैस्नल इंटीग्रेशन यानि की रास्तिया एका की करण और इसलिए मैंने कहा कि सबसे अच्छा को अपने हाथों में समाले रखते हैं और देश को आगे लेके जाते हैं तो दोस्तो रास्ति एका की करण का मतलब यही हुआ कि यूनिटी इन डाइवर्सिटी की एक रास्तिता की भावना होना और एक भारतिता की भावना होना दोस्तो यह रास्ति एका की करण का मतलब होता ह अब बिल्कुल आप इसे अपने सब्दों में लिखेगा मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इसको समझ गया होंगे किया होता क्या है दोस्तों इससे सम्मंदित कुछ आपसे पुछे जाते हैं छी कैं जैसे कि अगर ये पुछ आपको लौंग में पूछता है तो आप इस प्रका एक जो संपर्दाइक सोच है वो हमारी इसमें बाधा उत्पन होती है और जातिवाद और छेत्रवाद छेत्रवाद का रथात मतलब कि हम बंगाली हैं हम गुजराती हम माराथी तो इस प्रकार की जो पत्रवाद होती ही ना जो हमें एक देश से तोड़कर हमें एक छेतर टक सीमित कर दिती आफ वह राशट्र एक काईरण में यहें पादा उत्पणद कर्ती है और संक्र्त अर संक्रता मतलब चोटी सोच होती है कि आपर वह हमारे में से नहीं दोस्तों राष्टिय एक आकिगरण में ये वह बिंदु हैं जो समस्या उत्पन करती हैं अगर आप से प्रश्ण पूछे राष्टिय एक आकिगरण के लौंग में तो आप यहां से सुरुवात करिए फिर उसके बाद हेडिंग डालिए कि वह कौन से ऐसे कारक हैं जो राष् को और कैसे बढ़ा सकते हैं या फिर अगर आप से पूछे कि कुछ ऐसे सिक्षा के सुझाओत ही जिससे राष्टिय एक आकिगरण और बहतर हो तो आप कैसे लिखेंगे तो देखिए सबसे पहली चीज तो यह है कि सिक्षा जो है वह धर्म निर्पेक्ष होती है जो टीचर में आवस्यक संसोधन किया जाए और उनकी समागरी को इस प्रकार प्रस्तुत किया जाए कि भावात्मक एकता का विकास हो एक दूसरे के लिए भाव उत्पन्न हो अच्छे भाव और मद्यकालीन इत्यास पढ़ाते समय सिच्छकों को चाहिए कि उस बात पर बल दे जो हिं दोस्तों बालकों में सिच्छा के दोबारा ऐसी दृष्टिकों उत्पन्न किया जाए जिससे वो अपनी संस्कृती विरासत के महत्तों को समझे और उनकी सुरक्षा के लिए संरक्षन करे इससे एकाकिकरण राश्टिता की भावता बढ़ेगी विद्याले अस्तर पर केवल मैं नहीं हम की भावना भी कास हो तो दोस्तों ये हो गया राश्टि एकाकिकरण में सिच्छा का योगदान या फिर आप सिच्छा की सिफारी से समझ लीजिए चली दोस्तों कुछ और पॉइंट को देख लेते हैं क्योंकि यह प्रश्ण बहुत इंपॉर्डन ने अच्छी जानकारी होनी चाहिए और चात्रों में राश्टिता की भावना उत्पन करने के लिए सिच्छक को अपने अध्यापन में इतियास कि उन बातों घटनाओं प्रस्चितियों को बरामबार प्रस्णानुसार उलेक करना चाहिए जो सामुहिक स्मृती है और दोस्तो एक आधर सिच्छक अपने अध्यापन कारे में उन आउसरों का भर पूर उपयोग करें जिनमें सामुहिक रूप से किसी कारे की आउसकता होती है चाहते सब मिल जूल के एक काम करें चलिए बहुत अच्छे दोस्तों अब आपने देखा राश्टिया राश्टिया एका की क इन दोनों में से एक प्रशना आप से पूछा जाएगा तो अंतराश्टिया औबोद या फिर अंतराश्टिया सद्भावना अब जब आप एक राश्ट के भीतर प्रेम की बात करते हैं सद्भावना की बात करते हैं तो वह राश्टिया एक आकिकर होता है लेकिन जब आप इसके बारे में अगर आपसे सवाल पूछता है तो कैसे लिखेंगे आप लिखेंगे कि अंतराष्टी सद्भावना का अर्थ है विश्व नागरिक्ता यह भावना इस बात पर बल देती है कि संसार के परतेक मानों भाईचारे के संबंध हो तता वसुदा एवं कुटुम्ब के सम्मान परतित हो इस दृष्टी से अंतराष्टी सद्भावना विश्व मैत्री तता विश्व बंदुता की भावना पर आधारित होते हुए मानों के कल्यान पर बल देती है अंतराष्टी अवबोद और दूसरे सब्दों में अंतराष्टी सद्भावना विश्व के सम प्रेम सहानवूती तता सहयोग की और संकेत करती है अंतराष्टी अवबोत चीके दोस्तों अब आईए अंतराष्टी अवबोत के बारे में ऑलिवर गोल्ड स्मित ने कहा था कि अंतराष्टी अवबोत एक भावना है जो व्यक्ति को यह बताती है कि वह केवल अपने राजी जबने काहीं सदस्य नहीं है वह पूरे विश्घ्ता का शचल आव इक विश्घ्रिजी अंतराष्टी अॉबोत समझ में आया होगा अब इस संतर्शल में पूछEC में पुछे जाते हैं अगर आब अन्तराष्टी अवबोत की जरूरत क्या है ऑँसक्ता क्या है इंप्वे क्या है तो देखे मानो सोसड के रोक थाम को रोकने है तू ठीक है रोक थामे तू मतलब ऐसा नहों कि कोई भारत का किसी और देश में जाए तो आप उसे उसका सोसड करें उसके साथ गलत वहवार करें तो इन चीजों को रोकने के लिए अंतराष्टी अवबोद बहुत जरू की आवस्यक है तो अगर लॉंग में पूछता है दोस्तों तो यह हेडिंग डालके आप इसको थोड़ा सा एक्स्प्लेइन कर दीजिएगा चलिए अब अंतराष्टी अवबोद की बाधाय क्या होती है तो वह सेम वही बहुत संकरण राष्टी था मतलब जो नेरो नेस्नल संक्रिती बिल्गुल अलग है वो ताना साही रवाइय अपनाते हैं और भारत क्या है भारत प्रेम की बात करता है तो हमारी उतनी अच्छी नहीं हो सकती इसलिए मतलब यह क्या है यह बाधाय उत्पन करती है ठीक है अब विबेन राष्ट्रिय समू अलग अलग राष्ट् मित्रता होता है ठीक है तो आज जब नहीं मिलती है भिन्यता होती है तो थोड़ी सी इसके अंदर बाधाया आती है चलिए बहुत अच्छा दोस्तों अब आईए अगला प्रशन देखते हैं इसमें अगली पॉइंट को देखते हैं कि आप अंतरास्टी और बहुत का विका अच्छे नहीं हो लेकिन खेल के माधियम से दोस्तों भारत की खिलाड़ी और पाकिस्तान की खिलाड़ी एक दूसरे से खेलते हैं एक दूसरे से प्रतियस पर्दा करते हैं और गेम चलता है तो खेल दोस्तों बड़ा अच्छा उपाय है यह अंतराश्टी और बहुत को ब विकास कर सकते हैं और टूरिजम बेस्ट वे ब्रहमत लिए तो दूसरे देश के बारे जानते हैं आप तूर करने जाते हैं तो वहाँके वह भारत पर पर कोई ट्यूर्ष आता हो तुछ क्ष़छ बहुत इस तãy BE में भारत का नाम क्या होता है रोशन होता है एका को दोस्तों यह आपको समझ में अगया होगा और रह घ्यान रख्याद आपका पंधरा नंबर आपका कंफर्म होगया अब कुछ छोटर्थे प्रश्न आपसे और पूछे जाते हैं कि लोकतंत्र क्या है इसको कभी प्रजातंत्र के नाम से भी पूछा जता कि प्रजातंत्र क्या है तो प्रजातंत्र क्या है कि जनता के द्वारा जनता पर सासन है जनता के द्वारा जनता पर सासन है लोगतांत्रिक सासन विवस्ता में सासन वास्तों में जनता या उसके बहुमत के इक्छा से चलता है ज जब प्रतिनीदी एक खास ओधी के लिए चुने जाते हैं ऐसा नहीं कि बस एक बार प्रतिनीदी बनगे तो पूरी जिंद्धी बनेगे नहीं नहीं एक खास ओधी के लिए बने जाते हैं यानि सरकार एक निश्चित समय के लिए बनती है उसके बाद फिर चुनाओ प्रतिनी कार है आपके समान नियम कानून लागू होते हैं आप सब एक समान है तो यह हो गया दोस्तों लोगतंत्र इससे भी अक्सर प्रश्ण पूछे जाते हैं लोगतंत्र क्या है लोगतंत्र क्या है या फिर प्रजातंत्र क्या है तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप समझ क्या मतलब क्या होता है हमारे εाँ परत्यक्ष लोग नंतर एक्जशμपल की तौर पर अगर मांदें संसर्ण में कोई कानून बनाना है जैसे क्रीशी कानून बनाना है तो वहां पर जंता अपनी राए नहीं रख सकती जंता मतलब जाके इस कानून के लिए अपना वोट नहीं दे सकती जनता के दोड़ा जो चुने गए प्रतिनीधी हैं वह कानून बनाएंगे ठीक है तो आपने एक प्रतिनीधी को चुना और वह प्रतिनीधी उस कानून को बनाएगा तो यह आप प्रत्यक्ष रूप से पहले के जमाने में या और आप प्रतिनीधी वहाँ प्रतिनीधी रहते हैं यह प्रतिनीधी रहते हैं लोग प्रतिनीधी सबसे बढ़ेएं वरना पांथ साल आर्थिक और राजनेतिक सुधार के लिए समोचित वातावर के विवास्ता करता है लोक्तिन्त। उच्यकोटी की राष्टी चरितरिक का विकास करने में सहायक है। स्वालंबन और वक्तिकत उत्तरदाईत्यों की भावना का विकास करता है। देश भक्ति का स्रोत क्रांती से सुरक्षा परदान और सासन कारियों में जन साहब आगिता को विवस्ता करना व्यक्ति की गरिमा समानता समानता आदर्स प्रस्तुत करता है लोकतंत्र का गुड चलिए अब लोकतंत्रिक मुल्य को देखेंगे फिर इस वीडियो को खतम तो देखें समानता रहती हर एक लोग समान है या पर कोई बालक हो बालिका हो पुरुस हो महिला हो चाहे वो किसी जहती धरम का हो समानता की बात होती है सोतनतता की बात होती है नयाय की बात होती है बहुल बात बढ़ा अच्छा संबल है बहुल बात का मतलब विविनता में जैसे कि मान लीजिए आपको आप यहां पे समानता की बात की गई यह तो समानता का मतलब यह नहीं की जैसे कोई सब सारे लोग एक धर्म को मानेंगे नहीं नहीं बहूलवात का मतलब आप अपने धर्म को मान सकते हैं आप अपनी तहवार मना सकते हैं आप अपने इसाब से कल सिhern कुछ और शाय- lesa कि रिए डूपने डुकान डाल सकते तो इतर्पर्कार से आप बहाती अगए अग़िया होगा और इसके बारे आप बहुत अच्छे से लिख सकते अब आईये कुछ प्रश्न को दिखते हैं एक प्रश्न आप से पूछा जाता है कि संस्कृति क्या है मतलब कल्चर किसे कहते हैं कल्चर किसे कहते हैं संस्कृति क्या होती है तो दोस्तों हम सब किसी संस्कृति से जुड़े होते हैं और संस्कृति अलग भी हो सकते हैं जैसे यूपी की संस्कृ करते हैं यह सभी क्या है संस्कृति के पक्ष हैं सरल सब्दों में हम कह सकते हैं कि संस्कृति उस विधी का परतीक है जिसमें हम सोचते हैं और कारे करते हैं इसमें वे चीज़े भी समलित हैं जो हमने एक समाज के सदस्य के नाते उत्रादिकारे में प्राप्ति किये एक समाजिक वर्ग के सदस्य के रूप में मानों की सभी उपलब्दियां संस्कृति कही जाती हैं और कला संगीत साहित्य वस्तु विज्ञान सिल्पकला दरसन धर्म और विज्ञान सभी संस्कृति के पक्ष है तधा पि संस्कृति में रिती डिवाज प्रंपराय पर वो जीने का तरीका और जीन वन के विविन पक्षों पर रख्ति विशेश का अपना दृष्टि कोड भी संबलित होता है तो यह सारी चीज़े क्या आती हैं दोस्तों एक संस्कृति के अंत्रग तो आप ऐसे लिखेगा कि जो भोजन हम खाते हैं जो कपड़े हम पहनते हैं जो भासा हम बोलते हैं या जिस भगवान की हम पूजा करते हैं यह सब कुंभी सjskुल थे पक्च चेश प्रकार से संस्क्रीटिक के बारे में ये चीज़े हो गए अब आए ये संस्कृर्थी परिभा सच देखिए रामधारे सिंग दिन और हो भारत के विख्यात कभी इन्होंNE परिभास दिए दर्रा सुनिये क्या काई दोने संस्कृर्थी इसा गुण है जो हमारे जीवन में छाया हुआ है इक आत्म गुण है जो मनुस्त wide सोभा में उसी तरह व्याब्त रहता है किस तरह जिस प्रकार फूलो में खुश्बू, फूलो में सुगंद और दूद में मक्खन वाह क्या वेतर ही इन्यों ने कहा गी संस्कृति हमारे हमार ऐसा गुंट जो हमारे जीवन में छाया रहता है और जो मनुस्य के स्वभा में उसी तरह व्याप्त रहता है जिस प्रकार फूलों में खुश्बू और दूद में मक्षन इसका निर्मार एक अथवा दो दिन में नहीं होता यूग यूगंतर में होता है इसका संस्क्रिट्र इक दिन में नहीं बन जाती युग यूगंतर में क्या बनती है संस्कृर्ट बनती है तो दोस्तों इस विडियो में फिलाल इतना ही खटम करेंको विडियो को वीडियो को क्वह नीं स्रय देख लेतें कि संस्कृतिは जी विशेष्टाएं होती है इसकी विशेष्टा यह है कि संस्कृति सीखा हुआ वहवार है हमने अपने पुरवजों से सीखा और उसे अपने वहवार में परिवर्तित किया तो यह संस्कृति क्या होगे सीखा वहवार संस्कृतिक समाजिक होती है संस्कृति हस्तनांत्रित परत एक समाज की अपनी संस्क्रिती संस्क्रिति उती है ठीकिसे समाज की संसक्रितिक में प्षे तो सके बारे में लिखिए और उसके बाद संस्क्रित की विशेष्टा हेडिंग डालके इनको लिखिए और अगर केवल आपसे संस्क्रिति की विश्चेस ताए पूछ देता है आठ नमर में तो थोड़ा सा इसको एक्स्पिन करिए एक्जामनर भी कहेगा वह वह क्या बच्चे ने पेपर लिखा है तो इस पकार से दोस्तो इस वीडियो को हम खतम करेंगे यह वीडियो यहीं खतम होता है और इसमें हमने देखा दोस्तो 47 मतलब 30 से 47 अलमस्ट 17-18 कोश्चन हमने देखा है उम्मीद करते हैं दोस्तो आपको समझ में आया होगा बहुत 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 शुक्रिया मुझे आपके कमेंट का इंतजार रहेगा दोस्तो कमेंट में अपनी राय दे कि आपको यह वीडियो कैसी लगी और जो भी मैंने यह बनाया है इसका पीडियाप मैं टेलिग्राम में शेयर कर दूँगा अगर आप नहीं जुड़े हैं टेलिग्राम गुरूप से कि यह बहुत शुक्रिया दोस्तों मिलें अगली वीडियो में अगली जारकारी के साथ जाहिन चावारा दोस्तों